चलिए शुरू करते हैं तो आप सभी को पता है कि हम लोग नंबर सिस्टम कर रहे थे आपका चैप्टर नंबर वन है और लाश्ट क्लास में पिछले क्लास में क्या पड़ा था अगर मैं पिछली क्लास के बाद करता हूं तो कह सकते हैं भीन्दों का पलिचे बहुत ज्यादा प्रैक्शन के बारे में नहीं देखा था बस हमने देखा था कि फ्रैक्शन होता क्या है इंटोड़क्शन था मार तो जो भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़े थी मैं जल्दी जल्दी करके रिवाइस करवा रहा हूं आप भीन्दे सर एक पी बाई क्यू के रूप की संख् में लिखू तो इसका सिंप्लेश्ट फॉर्म क्या धर्साएं पूर्ण का इसको नोट कीजेगा लाट क्लास में ने बताया था पूर्ण का कुछ भाग या हिस्से को अगर बताएगा तो वह भेन्न होगा उदाहरन के तौर पर अगर मैं लिखू यहां पर तीन बटा साथ तो यह किस प्रकार का भीन है यह तो आज देखेंगे लेकिन अभी के लिए आप बड़ा रहेगा तो भी भिन्न होगा तो कैसा नमर भीन्न नहीं होगा अगर मैं लिख दूँ यहां पर पांच बटा पांच ठीक है मैं फाइब बाइफाइब अब बोलोगे सब पांच से पांच कट जाएगा और यह फाइब बाइफाइब मिलकर वन देगा ठीक है और वन क्या है किसी पूर्ण चीज को दरसार पूर्ण संख्या भी कहसे पूर्ण को दरसा रहा है किसी एक चीज को दरसार है तो वो लेंगे फूर्ण है तो यह भिन नहीं तो पांच बटा-पांच को भिन नहीं कहीं या मैं यहां पर लिख दूँ ना चार तो बीस बटा-चार को अगर हो सरल्तम रूप या तो यह नहीं होगा तो एसा मत सोचना कि उपर में बड़ा है इसलिए इसको कर दिया तो इसके अलावा मैंने आपको बताया कि कभी भी वाई-Q के रूप में लिखते हो तो ऊपर में जो नंबर लिखा गया है उपर वाले को और वाले यहां पर हमँद कहते हैं इसे आप क्यूं को क्या करते हैं और हर को इतना समझ में आया तो अगर मेरी ददू 15 बटा उननीस तो मुझे बताई यहां पर हर क्या है कि एनिवन कोई बताई जल्दी से कि 15 बटा 19 में हर क्या है तो नीचे वाले नंबर को हर कहते हैं तो उनीस हमारे पास हर हो गया ट्रिकें 15 क्या हो गया पंदरा को आप बोलोगे अंस एक अंस जी कि अनीस है और उनीस वह तो यह साथ है थिवर्य को में कर रखा था सब्सक्राइब करेंगे अब ध्यान से करना यहाँ पर पूछा था पिछले क्लास में वहां काफी लोगों ने गलत किया था कौशें में पूछ रहां कौन सा एक भिन नहीं है वीचन उंसर करें इसको कि कौन सा भीन नहीं है कि दी जो होगा वह आपका अनसर नहीं होगा जो भीन नहीं है वही आप प्र से गलत अंसर आ रहे हैं प्र स्थिक्ष करने के पहले अपना कॉपी भी दिखा सक्ते हैं अगर गलत रहेगा कुछ को मैं बता दूंगा कि आपका कुछ गलत है कि अंसर तो नहीं बताऊंगा आपका भी अंसर बिल्कुल सही है ठीक है पूल में जाकर अंसर करो कि बाकी सबी लोग अपना कॉपी दिखाईए शुमन के नाम से जो बच्चे हो आपका अंसर नहीं दिख रहा है फिर से आप थोड़ा से उपर करो कॉपी को तो इस लुबन आपका अंसर गलत है आप फिर से चेक करो अमित आपका अंसर सही है रहा है है अभी मैं देख रहा हूं पांच बच्चों का अंसर नहीं आया है तो अभी चार लोग का अंसर मिए आए है कि अब 10 सेकंड और है जल्दी संसर किजी काफी आसान है कि जैदी पक्ता कैमरा आपको बंद रखना है कैमरा देखो आपका ओन है पाइब सेकंड और अभी जिनका नहीं हुआ है जल्दी सेंसर कर दो बैठे नहीं रहना है कभी भी पोल में ठीक है कि नहीं करना कोई भी पॉस्ट्ट्ट फाइव फोर थ्री टू वन चलिए अब मैं पोल को कर रहा हूं कि अच्छा कुछ बच्चे जो क्लास को बारबार लेफ्ट कर रहे हो जोइन कर रहे हो गर कुस प्रॉबल में तो बता से थे हो क्लास करिए सारे शुरू से लाश्ट तब ही आपका टेंडन्स लाएगा चलिए यहां समझें तो पूछा जारा है कौन सा भीन नहीं हो तो एक बटा दो तो सब्सक्राइब होगा ना एक बटा दो को तो आप आधा कहते हो सिधे आपको याद है और यह क्या है पून का कुछ हिस्सा है तो एक भीन है और भीन है तो यह मारा अंसर नहीं होगा अगर मैं लिखू बीक को देख तो आप बोलो कि सब्सक्राइब क्या है यह एक भीन है यह कुर्ण चीज़ को नहीं दर्शार है तो यह कहेंगे यह कभिन है तो अंसर नहीं होगा ऐसे और पूर में से कुछ भाग को दर्साराइब कुछ हिस्से को दरसा रहा तो यह भी भिन है तो यह भी हमारा अंसर नहीं होगा अगर मैं अप्शन डी को देख तो बारबट अच्छे क्या है काफी लोग ने मुझे दिखा रहा था अपने अंसर तो आप लोगे टूएल बाइसिक्स क्या है इसको सिंप्लेस्ट फॉर्म में दिखेंगे तो यह दो आजाएगा और दो क्या है किसी पूरी चीज़ को दिखा रही है और दो एक पूर्ण संख्या को दिखा रहा है इसलिए दो भिन नहीं होगा तो कहेंगे ऑप्सेंडी हमारा सही उस्तर है क्योंकि बारबट अच्छे भिन नहीं है हमसे वही पूछा रहे हैं घ्लती है उनको भी समय में आगए घ्लत हो गए उनको ब्लात तो यहन होता क्या है कि इसे वह कुछ भाग होगा कि एक कुछा होगा किसी भी पूर्ण को भिंद्ट कहले, ठीक है, पूर्ण को भिंद्ट नहीं कहले, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आज हम हम क्या पढ़ना है? तो आज मैं देखते हैं, है टाइप्स ओफ त्रैक्शन मतलर भिंद्ट के प्रकार, जैसे मैंने लेकिन नहीं बताया कि ये किस प्रकार का बीन नाम किया है और उसके क्या क्या नाम है तो अगर मैं कभी बोलू कि बीन कितने प्रकार की होते हैं तो आप बोलना साय भेन टोटल थीं प्राकार के नाम क्या है ऊचित फिर पहला होता है उच्छित भी तो पहला होता है उचित भिन जिसको इंगलेस में कहते हो प्रोपराक्शन में कहते हैं इन और पॉस्रा एक उचित वा दूसरा अ sensor तो रसक्ति हुआ और थीसरा क्या होगा तीसरा मिस्रभिन या कई जगा प्राफ लिखोके धर्यानि मिक्स्ट फ्रैक्शन तो यह तीरू नाम आपने नोट कर लिये सबी लोगों ने बताई है नाम सभी ने कर लिया पहला उचित भिन्द दूसरा अनुचित भिन्द तीसरा मिस्टर भिन्द प्रॉपर फ्रैक्शन इंप्रॉपर फ्रैक्शन मिक्ष्ट फ्रैक्शन अब जैसा नाम है नाम के यहां पी को क्या कहते हैं एनिवन माई कॉंटर के जल्दी से बताओ कि पी को क्या कहेंगे एनिवन कोई वाले नमर को कहते हैं यानि निमरेटर कहते हैं का या और वाले नमर को आप को होगे सब्सक्राइब करते हैं और कभी अंस चोटा रहेगा और सब्सक्राइब जैसे तो यहां पर क्या देख रहा है हर बड़ा है तो यहां पर कैसा होना चाहिए होणा चाहिए चोटा होना चाहिए माइक आप है सभी का से अंस अगर हर से कम हो या कहसके चोटा हूँ तो ऐसे भीड्र को क्या कहेंगे उचित भीड्र कहेंगे यह क्लियर हुआ सभी का बताइस रहें यहां पर टीन क्या है 5 से छोटा है पांच बढ़ा है, तीन से बाति बड़ा है, तो सबी में दिख रहा है क्या कावमन कि म lly यहां बड़ा और बड़ा है, तो अम सुपत रहेगा हर बड़ा लएगा तो आश्या क्या कहेंगे उचित भिन कहेंगे प्रॉपर फ्राक्शन कहेंगे इतना क्लियर हुआ बताई अगर मैं लिख दू बारा बटा तेरा तो यह उचित भिन है कि नहीं है बताई बारा बटा तेरा उचित भिन है क्या हाँ अगर मैं बोलू कि तेरा बटा पांच यह उचित भिन है क्या अगर मैं लिख रहा हूं मुझे बताईए अगर मैं इस तरीके से लिख पूँं कि एक्सबटा वाई स्मझे इंपोटन्ट है ऐक्सबटावाई क्या है उचित भिन है एकि यए क्ले है कि तो मुझे बताईए कोज और सासरी होगा एक्स छोटा होगा वाई से आप्चिन ये एक्स बड़ा होगा वाई यह बता है कौन सा सही होगा यह या भी तो यहां चोटा रहेगा हर बड़ा रहेगा हर बड़ा रहेगा तो यानि की एक्स चोटा रहेगा वाई बड़ा रहेगा तो यह वाला साइब हुआ है तो उचित भीन समझ में आ गया अब हम लोग देखते हैं अनुचित भीन क्या होगा इंप्रॉपर फ्रैक्शन क्या होगा लाश्ट क्लास में भी कई वाद आपका डाउट हुआ था अगर मैं लेकू बारावट्टा साथ तो आप इसे क्या क्यों है अरश candy है कि ज ninth यहां कि लिist अलग से की में बड़ा आउज ceremony त्विंद्ध में अनुद्ध किसे लिखन में है और और हर में अगर अन्स बढ़ा हो जाए हर के ऐसे दिद्म को अनुचित कहए ठीक है अनुचित कहें उदाहरं के तौर पर कि यहां पर लिख सकते हूं 5 बटा 3 कि दिख रहा है और हर जगा देखो बढ़ा नीचे में चोटा यहां उपर में बढ़ा यहां पर चोटा यहां तीन बढ़ा दो चोटा तो कहेंगे अगर बढ़ा दिख रहा है तो ऐसे वाले को अनुचित भिन्द कहेंगे कि मुझे बताइए अगर मैं कह रहा हूं आपके पास एक अनुचित भिन्द में अन्स कैसा होगा और अगर मैं लिख दू उचित भिन्द में अंस कैसा होगा तो उचित भिन्द में अंस छोटा होगा ठीक है तो कंप्रेजन करना है आपको अंस और हर्व में ठीक है तो सिव ने लिखा है तेरा बटा पांच तो सिव का अंसर सही है तेरा बटा पांच सही है कि सुमन ने लिखा है नौ बटा चार बिल्कुल सही है तो बटा बटा तीन लिखोगे तो यह गलत हो जाएगा तो यह पून संख्या को दिखा रहा है ना पून को दिखा रहा है तो चार हो जाएगा दो बट्टा चार दो बट्टा चार नहीं होगा जैदीब आप देखो उपर में छोटा लिख दिया तो यह उचित भिन हो गया मैं अनुचित लिखने बोलगा हूँ सब को से लिखना है अलग लग लिख किराए तिन सब्सक्राइब अपने क्या गल्ति करने अगर लिख दोगे मुझे तो यह तो पूर्न है तो यह नहीं नहीं है तो यह उचित की बाते करें नहीं करें तो ध्यान से देखेंगा कि वह पूर्ण नहीं होना चाहिए अभी सब्सक्राइब लिखेंगे लिखो अधिक एक चैट सेक्षन में श्याट में उसितभिन्द लिखके बताईए, टॉपर लिखके बताईए, six butuhGHT बिलकुल स हमारा एक उचितभिन्द होगा, ठीक है? तो सुमन लिख रही है, seven by twelve, जै दीप लिख रहे हो two by four, बिलकुल बिल्कुल सही है संदीप के नाम से जो बच्चे हो अच्छा अलग लग लिखने हैं सभी को देखो रिपीट हो रहा है अंसर रिपीट नहीं करना है चार बटा छे यह अंसर नहीं आया है ठीक है चार बटा मतलब समझ में आया ना कि उचित भिद में अंस बड़ा रहेगा इतना क्लियर हुआ हाया ना अब बताईए आल क्लियर चली तो ही मैं कोस्टन दे रहा हूं सभी लोग पोल से एक्सर में अंसर करेंगे ठीक है सबसे पहले तो काफी आसान कोश्चन ने लाज्ट क्लास में बताया था पिछले क्लास में फिल इंद ब्लैंग से अभी मैं थोड़े देर में पोल को लॉंच रूँगा बार बार आप इस स्टेश्मेंट को पढ़ो देखो कि कौन सा ऑप्शन सही होगा यहां पर एक डैस क अबिद्ट में कुछ बाग को निरुपित करने वाले संविंख्या बेद्न कहल cave क्या होता है एक उच्वं कंखता कुछ भाग ہوगा को यह एक अंश्का कुछ वाग होगा तो आप देखो कौन सा आपका अंसर सही होने वाला है ठीक है ध्यान से अंसर करिए तापकी आपका अंसर गलत नहीं हो त्राइब करें इसको अभी पॉल देखी जाएगा खुद से करना है ठीक है करो हडबड़े नहीं करना है आप पढ़ो इस्टेट्मेंट को बार बार कि मैंने आपको कई बार क्लास के सुरुआत में बताया था कि ठीक है स्टीव आपने काफी अच्छा नोट्स बनाया है कि अच्छे यहां काफी लोगों के अंसर गलत आ रहे हैं कि बहुत सारे लोग का अंसर गलत है तो ध्यान से पढ़िए एक डैस के कुछ भाग को तो सभी अप्शन को आप डाल डाल कर देखो कौन सा आपको सही लग रहे हैं लोगनने का, यह प्रोल सभी ों की अंसर सभी मैं है सब्सक्रवाग को अच्छठन सब्सक्त सधाओ आप पर इस कोश्चन में काफी लोगों के अंसर गलत आए जबके काफी आसान सा कुर्शन जल्दी सेंसर कीजी तेंज सेकंड और अमित आपका अंसर गलत है आप दिखा रहे हो आपका अंसर बिल्कुल गलत है तो सीव का अंसर मुझे दिखा अब शीव आपका अंसर सही है इस पात सेकंड और रुकते है पाइब दोर ट्री जरे पार सरे पार इस यह होगा नहीं यह नहीं होगा अभी मैं इसको अधिन आपका अनसर पोल में अनसर कर तक की आजेस के नाम से बश्क्राइब अच्छा अभी अंसर नहीं बताना था है फाइव फोर थ्री तू वन अब मैं पोल को एंड कर रहा हूं इसको समझते हैं चली यहां पर काफी लोगों के अंसर गलत आए अब यह मुझे नहीं समझ मेरा है क्यूं आप सभी का इतना सा अंसर गलत आए अच्छा चैट में सही दे रहे हो अंसर पोल में आपने गलत कर दिया क्यों गलत किया अब बताए कि क्या आइक कॉई माई कॉन करके अब सभी को बी लग रहा है वी फोल में क्यों नहीं आए भी फोल में मैक्सिमम्न लोग कह रहे उचित बिन तो यह मत सुचो कि अभी उचित बिन और अनुचित बिन पढ़ा रहा हूं तो सभी का अंसर उचित बिन होगा ठीक है आपको बताया गया था कि भिन क्या होता है भिन पार्ट अब दा होल होता है किसी पूरी चीज का कुछ हिस्सा होगा मतलब किसी पूर्ण का कुछ भाग को रिप्रिजेंट करने वाला न इतने बच्चों के अंसर गलत थे इमानदारी से सभी लोग बताईए तो कई वार मैं कहता हूं कि आपको हडबड़ी में करना है बार-बार को पढ़ना है तो आपका अंसर गलत हो गया आप अगर इग्जाम में इस तरीके से को लुए तो फिर आपका अंसर जाएगा तो हमेशा सभी करना है स्वाज को भीण करते हैं किसी पूरी चीज़ को भाग को अगला कोश्चन करें अभिस कोश्चन में फिर से इस इसमार में करना कि हर बड़ी में आपका अंसर गलत हो तो यहां पर आपको बताना है कि जब किसी भिन का अंस उसके हर से गैस होता है, तो उचित भिन होगा, तो आप देखो पहले उचित भिन क्या होता है, उचित भिन को अपने मन में याद करो, कि उचित भिन कैसा होता है, उचित भिन यहां पर लिख दो अपने मन से, अपने मन यह दोनों ही बराबर यह देखो एक से ज़्यादा के बारे में तो मैंने कुछ नहीं बताया तो आप देखो यह भी यह सी में से कौन सा होगा कि फोड़े देर में पोल लॉंच करूँगा पहले खुद से डिसाइड करें धेखो उच्चित-भिंद की बात की जा रही है उच्चित-भिंद में अंस कैसा होगा भर से कम होगा या ज्यादा होगा पहले कुछ अपको समझ नहीं कि इस शीव का अंसर सअए है ठिक है सुमन दिखा रही है बिल्कुल सुमन आपका अंसर सही है आपको वोल में अंसर कर सकते हो तो आमित्त आजड़िप आपका वे अंसर सही है इस भर काफी लोग के अंसर सब्सेंद लोग के अंसर लिए अपसे दो बच्चे का अंसर बचा हुआ है अच्छा विकार्स के नाम से जो बच्चे आपका कॉपी नहीं दिख रहा है विकार्स आप किर्शी अच्छे से दिखाऊगे अपने पिर्शी पकड़ी हुए सीधा पकड़ो मुवाइल को अपने कॉपी कर ऊपर रखो कमी दिखेगा हाँ चलिए ठीक है अभी मैं फाइब सेकंड और दे रहा हूं फाइव पोर थ्री टू वन चलिए अब मैं पोल को एंड कर रहा हूं अब सब्सक्राइब यहां पर बोलोगे जैसा आप सभी दिखावी रहे थे इस वार काफी लोग के अंसर सहिए हैं सब्सक्राइब यहां पर मुझे क्या दिख रहा है उपर वाले को अंस करते हैं दीचे वाले को हर करते हैं तो अंस छोटा है हर बड़ा होता है तो आप यहां पर लिखोगे कम ठीक है तो उचित भीन में क्या होता है अंस हर से कम होता है छोटा होता है तो आप्शन नमबर यह सई होगा यह सब्सक्राइब यह समझ में आ गया अगला कुश्चिन करिए दो बटा पांच किस प्रकार का भीन्य है अब क्या बोलोगे देखो यह उच्छित भीन्य क्या जो अनुच्छित भीन्य क्या इसमें से कोई नहीं मिसर भीनिके बारे में तो अभी हम कि यह काफी आसांत पूस्चन है इसमें आपको कैमरा उन करके दिखाने के जिरोत नहीं है आप सीधे जाकर अंसर कर सकते हैं अगर गलत भी होगा तो मैंने बताऊंगा ठीक है सब इसे खुद से किजिए अग्या दो बटा पाच उचित भिन है या अनुचित भिन वेरे कुड राज्ये साफ का अंसर सही है शिव का वी अंसर सही है ठीक है कि बाकी बच्चे बताइए दिखाईये अपना कॉफी दिखा सकते हो ठीक है अमित हाँ आप पूल में अंसर कर दो बिल्कुल सही है आपने सही लिखाए देखो पिछला कोश्चन में सभी ने अंसर किया था इस वाले कोश्चन में अभी तक काफी अंसर नहीं आया है काफी लोगों आप बताया जी दुमां समझ जाओ अभी मुझे दिख रहा है तीन बच्चे कांसर नहीं आए दो बच्चे कांसर नहीं तेन सेकंड और उपके लाश्ट टेन सेकंड जल्दी से अंसर कर दो जिनका भी नहीं हुआ है कि सिर्फ एक बच्ची और हो कि फाइब सेकंड और फाइब फॉर थ्री टू पार्ट हां बचाईए लिए अच्छा डी बतलब आप अंसर कर दो ठीक है डी व्याइं कि भी बोला या वी बोला वी में भी था आप वा बोलोगे से बाढ़कों धो बड़का पांच में या है होगा प्रॉपर फ्रैक्शर है समझ में आया अब लोग उपर में छोटा है उचित में हो जाएगा अनुचित भेंद नहीं होगा त्योंकि अनुचित भेंद में बड़ा रहता है और इन में से कोई एक दो बच्चे का अंसर पिछले कोश्चन में गलत आया था तो इस बार सही आना चाहिए तो टूवल बाई फाइफ क्या है इस बार देखो अंस बड़ा है हर छोटा है उपको क्या अपर बाली संख्या बड़ा रहेगे तो ऐसे बंद को आप क्या करतों ठीक है काफी लोगने अंसर दिखा रहा है शिव बिल्कुल सही है आपका अंसर शुमन के नाम से बच्चे वह आपका भी अंसर सही है ठीक है वेरी गुड अच्छा इसमें तो आपको कुछ भी लिखनी के जूरत नहीं है बस आप्शन लिख सेक्ते हो अच्छा अमित का आपने क्या लिखा है पूरा दिखाओ अमित आपका अंसर गलत लिख रहा है मुझे देखो यहां पर बारव बैटा पांच लिखा गया उपर में बड़ा नंबर लिखा गया है तो इसे आप क्या कहो कि अधिक काफी ठीक है जैदी आपका देख लिए आप अपना बंद कर सेक्टों क्या में तभी आपका अंसर गलत है अब ध्यान से करूं देखो बारव बटा पांच में क्या है अंस बड़ा है उपर में अगर नंबर बड़ा रहेगा तो उसे क्या कहेंगे उसे पून संख कि लेकिन किस प्रकार का भीन है कि 10 सेकंड और उख रहा हूं देखो अंसर में अभी नहीं बताओं ठीक है आपको खुद ही करना होगा तो यह बस हींट दे रहा हूं आपको कि बेखो कई बच्चे को कौपय में देख रहा हूं उचित संख्या लिखे एंस अनुश्य संख्या निगवता उस्यत 11 ल सब्सक्राबन कर दो फाइब सेकंड और है आखरी फाइब सेकंड फाइव पूर थ्री टू वन चलिए अपने फोल को एंट कर रहा हूं कि और वर चाट आपका ओन है कि क्यों को यहां पर कि सबीकां सब्सक्राइब और जिसके अंसर मतलब क्या बोलोगे सरा अंस बड़ा है और हर छोटा है तो किसी ने भेंद में अगर अंस बड़ा रहेगा तो ऐसे भेंद को क्या करते हैं आनुचित भेंद करते हैं इन प्रॉपर फ्रैक्शन करते हैं तो अप्शन नंबर सी हमारा सई होगा जो सभी के अंसर चोड़ें इतना क्लियर हुआ सभी का कि कि देखा कुछबचे लिख रहे थे ऐसे अनुचित आप बोलोगे अनुचित संख्या अगर असे लिख अब तो आप अनुचित संख्या कुछ नहीं होता है तो उचित संक्या कुछ नहीं होता लिखना होगा अनुचित लिखना होगा एसे मत लिखना इंप्रॉपर नंबर अगर बढ़ें इतना क्लिर तो बताई को इसे प्रेकार का वह ने बताया था आपको इस के नाम में मिला हुआ का मतलब क्या होगा कोई क्या थो जब गुवा B दो चीज्व से मिलकर बनी होगी मैं इसमें फूर्ण भाग है इसको ध्यान दिजेगा पहला भाग होगा दूसरा भाग उंचित भिंदम होगा ठीक है इन दोनों से मिलकर बना हुआ हो एक पून संख्या होगा और वसका डेẫnिंट का पून संख्या और उसका सकेडंब यह दो दो चीमेझ तो यह दो दोनों चीजों से मिलकर अगर कोई भीन बने गा को ऐसे वाले सब्स्क्राइब क्लियर ति में रिपीट मैं रिपीट कर रहा हूँ ठीक है मुझे पता है काफी सारा उधारन भी दूंगा आप बलोगे सर्थ पून संख्या और उचित भिन पहले देखो नाम से ऐसा समझना नाम क्या है मिस्र यानि मिक्ष्ट मतलब दो चीजों से मिलकर बना होगा ठीक है दो चीजों से मिलकर बना ह क्या है बता यह चार पूर्ण संख्या आप लोगा सर्ट पूरा चीज होगा यहां पर दो बटा तीन रहें इन दोनों को मैं मिला तो इन दोनों के मिलकर हम लोग ऐसा लिखते हैं एक पूर्णांट एक बटा दो क्लियर हुआ कि नहीं बताई तो यह हमने देखा था वी चार पूर्णांक दो बटा तिन इसमें पहला जो भाग है चार यह पूर्ण संख्या दो बटा तिन उच्छे तिन अगर मैं ऐसे लिख दू मुझे बताईए तिन पूर्णांक पांच बटा दो यह मिस्स्र फ्रेक्शन है क्या नहीं सिव आप माई कॉन करके बता सकते हो कि क्यों नहीं है यह श्री अनुस्चेत बिना आपने काफी अच्छा चीज़ नोटिस किया पहला वाला भाद इसको देखो दो चीज़ों से बना हुए तीन और पांच वटा दो तो पूर्ण है इसमें तो कोई डाउट नहीं है यह तो सही असर पूर्ण आ गया लेकिन यह वाला जो चीज़ आपको दिख रहा है यह उचि पहले फॉर्मेट याद रखेगा फॉर्मेट कैसा होगा तो मिस्र भिन का फॉर्मेट देखो एशा लिखेगा बिपीट कर रहा हूं कोई पाती है मैं काफी सारी बार रिपीट करूँगा बुझे पता है कि यहां पर आपका डाउट होगा एक पूर्णांक वी बटा सी टि लेकिन क्या ऐसे दिखने वाले सारे फ्रैक्शन से मिस्लिविन होंगे तो यहां पर ध्यान देना है अगर मैं ऐसा लेकर जो इन पोर्न हुआ कि फूर्बिकुल के पूर्ण को मैं ने पढ़ा दी आपको भूलेंगे हां सर्ट ये वाला निक्स फ्रैक्शन है लेकिन यहीं मैं लिए साथ बटा दो तो अब बोलोगे यह तीन प्लस अत्वाटा दो से मिलकर बनाओं टीन तो पूर्ण है लेकिन साथ बटा दो उचित नहीं है यह अनुचित है वह लेगे यह वाला मिक्स फ्रैक्शन नहीं है समझ में आया बताई इतना क्लियर हुआ अब अनुचित भीन रिप्रेजेंट क्या करता है अगर हम लोग समझें कि अनुचित भीन क्या होता है चित्र से समझें यहां पर कुछ सर्कल दिख रहे होगे अगर इसे मुझे भेंदे के फॉर्म में शूरा ही सर्कल को रंगा गया है मैं हरे वाले भाग को दिखाना चाहता हूं कि किसे टीन और थरो इसका कोई भी इस्थखा खाली सिह आम आप इस वाले को बताई को आप कितने हिस्सें है टोटल सब्श माँच नहीं किरूंगे बताया है ऐंकि और वहां चीजिश्स्य में सब्ढूर बारकि पूरा था बिभूझ पूरा था और उसके अलावा पांच बटा और तो इस वाले भाग को इसको अम लोग रिप्रिजेंट करने के लिए उस करते हैं तीन पूर्णांग पांच बटा समझ में आया अगर मैं बोलू यह तो समझ गए आप कि पूर्णांग पांच बटा अगर मैं यहां पर बोलू आपसे कि आपने मानलो एक आपने पूरा खा लिए फिर से आपने एक रोटी और और किया एक रोटी और आपने पूरा खा लिए तीसरा रोटी भी आपने पूरा खा लिए उसके बार आपने क्या किया हाफ रोटी और लिए आधी रोटी और लिए हाफ है तो आप इसको नंबर के फॉर्म में पूरे क पूरा लिया यह यह क्या है एक बटा दो यह तो एक बटा दो और गलत हो जाएगा अगर आप ने तो यह गलत है देखो कि तीन पूरा तीन दोटी पूरा लिया ताथ में एक बटा दो और लिया तीन प्लस एक बटा दो इतना क्लियर है बताईए कोई भी डाउट है तो पूछ लो समझ में आया यह नहीं आया तो अभी मैं कोश्चन दे रहा हूं सभी लोग अंसर कीजिएगा पूल सेक्सर में ठीक है अच्छे यहां पर थोड़ी सी चीज़े और देख लेते हैं भीन के बारे में एक वार समराइज कर दे रहा हूं ठीक है उचित भीन है प्रापर लिखना चाहूं तो आप लोगे सब्सक्राइब नौ हो जाएगा उपर में चोटा रहेगा नीचे बड़ा रहेगा अनुचित रिखना है तो आप उल्टा कर दो ऊपर रखतो नीचे में चोटा कर दो सात बटा तीन ऐसे लिख दो ठीक है तो यह सारे क्या होंगे इन प्रा प्राइब करिए आपके सामने को ध्यान से पढ़ो कि बहुत ही आसान आसान कोश्चन है अभी कि आपको बोला जा रहा है चित्र में यहां पर कुछ सेब दिखाए गए है एपल दिखाए गए है आपको बताना इसके नंबर को अगर आपको रिप्रेजेंट करना हो मैट के आप बोलोगे सर यह वाला तो पूरा एक एपल है यह वाला भी पूरा एक पल है और यह आधा एपल है तो आप देखो इसको आपके इस तरीके से रिप्रेजेंट करोगे तो कि समझे इसको कि हां सुमन के नाम से जो बच्चे हो आपका सही है इस सुमन करने पर अबी बताना नहीं है माई कौन करके अंजर नहीं बताना है तो अभी बस आप स्वल्स करों खुद से अपने कॉभी पर लिखो और आप दिखा सकते हो आपका अंसर क्या है कि यादि आपका अंसर गलत है अभी आप से ट्राइब करो अपना अंसर सही करने कर दो कि आपका अंसर सही है ठीक है आप वोल में अंसर कर सकते हो हाविकास आपका भी अंसर सही है विकास के नाम से जो बच्चे हो चार बच्चे का अंसर और नहीं आया है अमित आपका भी अंसर सही है वेरी गुड़ अमित चलिए फाइब सेकंड और उक्राओं जिनका नहीं हुआ है जल्दी से अंसर करें पाइब और हो सकता है कुछ वच्चों के अंसर में नहीं देख पाया हूं ठीक है फासंदिक आपका भी अंसर सही है पाइब पोर जल्दी संसर किजिए थ्री टू वण चलिए अब मैं पोल को एंट कर रहा हूं तो अभी समझते इसको is अब्शन स्शें सर्या ये तो पूरा एप एपज़ पूरा है यह आधि यह आधी एप बटा दो इसका मतलूब बोलोगे दो पूरा और एक बटा दो दो पूरा और एक बटा है यह समझ में आया आप क्या कहते हो एक ऐसा दिखने वाले भीन्द को आप क्या बोलोगे अब इस कोश्चन में आपको माइक या कैमरा ओन माइक तो नहीं करना है कैमरा भी ओन करके दिखाने की कोज़ जरूत नहीं है क्योंकि काफी आसान कोश्चन है सीदे सीदे आप जाके पूल में अंसर कर तो जो भी आपको आपको सही लग रहा है एक तो इसमें पहली देख़रा इसमें आपको नहीं दिखा लिए अभी कैमरा बंद कर कि यह कुछ काफी आसान है अगर आप मेरी बाते सुन रहे होगे तो आपका अंसर सही आहे अगर इस से अंसर में अम नदरा रहा है मतलु क्लास में अब काफी आसान सा है एक पुलनाख दो बटा पांच इस प्रकार का दिखने वाला बेद को आप क्या बोलोगे के और अभी तक जितने अंसर आए साभी के एंसर सही है यह है कि अपना कैमरा बंद करो कि अपना दिखा रहे हैं ते यह का इस डिखा रहे हैं अमीत अलगा का जितने हमिंद सब्सक्राइब सब्सक्राइब है एक बच्चे का अंसर नहीं आए और सब्सक्राइब है तो इसको डिस्कस करने के पहले मैं आप सब्सक्राइब को सबसे पहले तो बोलूगा वेरी गुड ऑल आफ यू क्योंकि सब्सक्राइब है असान कुश्चन था आना भी चाहिए था सभी ने अंसर भी दे दिया ठीक है तो एक पूर्णांक दो बट्टा पांच इस प्रकार का जो भिन दिखता है आप तो सीथे बोलो कि सर्थ दिखने वाला भिन को आप बिल्कुल बोलो कि सर्मिस्र भिन आपने देख के अंसर कर दिय बताइए इसको अंसर करने में कितना दिर लगा होगा होगा आप आप बोलोगे सर्थ दौ सेकंड में रिए ना काफी है याउड वसापने कुश्चन पढ़ा अंसर कर दिया एक सेकंड ठीक है एक सेकंड में कर दिया तो अच्छी बात है अब इस पुछ फूसुच अज़ इसका मतलब क्या हो रहा है कि एक पूर्ण भाग है एक पूरा हिस्सा है और जो अगला हिस्सा है उसमें से दो बटा पांच तो यह उचित भिल है इन दोनों से इसको आप अगर पिक्चर के फार में रिप्रीजेंट ना चाह Ob ॉकांच कोई शीज बना रहा हूं जो यह प्रौ कर्दो इक भॉत Tamam है तो एक दो तीन चार्वा ना तो यहाँ पर इस तरीके से मैं पांच भागों में वाटता हूँ त्वाब बोलोगे सर इस वाले भागों तो पूरा रंग दो ये तो पूरा ही सर्कल को रंग दो आप त्वाब बोलोगे सर ये पूरा एक सर्कल रंग आ गया और इसमें से पांच भागों में से कोई वी दो भाग को रंग ब है कि पिक्चर के फॉर्म में अप्की से उसको रिपिर्जेंट करते हो यह ना यह तो काफी आसान था कोश्चन तो मुझे पता है कि आप सभी ने कर लिया लेकिन आपको मतलब भी पता होना चाहिए ठीक है अगला कोश्चिन करिए यहां पर बताना है कि इसमें से कौन सा एक मिस्ट्रिभिन है बिल्कुल पिछले ही कोश्चिन से मिलता जुलता है तो फिर से कोशिस करना कि सभी का अंसर सही हो इसमें भी आपको कितना समय लगना चाहिए एक दो सेकंड या ज्यादा से जितना भी देर आपको कोश्चन पढ़ने में लगेगा ठीक है काफी बच्चे मुझे दिखा रहे हैं अपना अंसर ठीक है तो अभी तक जिसनी अंसर आये सभी के अंसर सही आया है जैदीप आप अपना अंसर चेक करोगे इस वार आप कुछ कलती कर रहे हो हुआ अब सही है आपने गलत ओप्शन दिखाया था प्रैल प्रैण अपने पिछले वाले कुश्चन का दिखा दिआ है ठीक है हम शंदेप शिव सुद्ण्र सभी के अंसर सही है इस वाले में तो अभी तक सब्सक्रीन के अंसर चाहिए और आना भी चाहिए यह सारे आपको नाम कुछ सुछ में आपके देङ्रे TV कुम्हें में अगर तो यह कं सेंट नरव लाश्ट टेन सेकेंड। है मैं स्क्षाइए आपका अंसर कर दो, है विच्था है, अभी मैं पौल को एंड करता हूं उसके बाद आप माने का अंसर देना हैं, ठीक है विक्रम फाइव हैं, फॉर टू, जो जी अभी मैं पॉल को एंड करता हूं औ और अभी अगर माइक कॉन करके अंसर देना है तो आप जिक Mia अभी बताईए कि मिस्ट्र भहिन का जो फॉर्मेट होता है आपने ये पूर्णांग यज सब्सक्राइब की आफी इतना ट्लियर है तो आज इतना ही रखेंगे इसके आगे हम आपके अभी दिखा दे रहा हूं या पर कोई भी डाउट है तो अभी रूप्य में पूचह सकते हो